हेलो गाईज वेलकम टू माई चैनल मैं सुख जीर आपका स्वाक्त करती हूँ तो आज मैं बनाने वाली हूँ गाजर का गजरेला तो मैंने जहां तीन किलो गाजर ली है इसे मैं कदू कouse करूंगी जे ब्रीक बाले पासे ही करूंगी तो जे मूता बाले पासा इसे नहीं करूंगी तो मैं जहां गाजर शी ले लूंगी और मैंने बहुत बिलियो देखी है मेरी बेहने कहती है कि गाजर का हलबा बनाना बहुत एजी है तो नहीं गाइस बिल्कुल भी एजी नहीं है यह तो बनाते बक्त ही पता चलता है कितना टैम लगता है कितनी मेहनत करनी पड़ती है तब जाके हमारा जो गजरेला है वो एकदम टेस्टी बनता है तो मैं जे गाजर बना रही हूँ जे गाजर शील रही हूँ मैं जहां बता रही हूँ कि गाजर का एक हिस्टा निकालने से आपका गजरेला सूपर डूपर टेस्टी बनेगा तो जे देखिए जे अंदर का हिस्टा है वो मैंने निकाल लिया है यह उपर का भी मैंने लगाइब बेलकम टू माई चैनल मैं सुख जीत आपका स्वागत करती हूँ गाइस आज मैं बनाने वाली हूँ गाजर का हलवा आपने बहुत देखे हूंगे गाजर के हलवे खाएंगे भी होंगे और आपको एक बात बता दू गाजर का एक हिसा निकालने से आपका जो गाजर का हलवा है सूपर डूपर बنتा है नंबर एक बनता है गाजर का हलवा तो वह क्या तरीका है तो जे देखिये जे हिस्सा निकालने से आपका जो गाजर का गजरेला है टौप का बनता है तो जे है गाजर का जो इसमें बीच का हिस्सा होता है तो वो है जो मैंने निकाल लिया है उपर से और जो इसके ऐसे सैड का था वो भी मैंने काट लिया है क्योंकि यह हिस्सा होता है थोड़ा कड़वा होता है जिसे हमारे गजरेले का बैलस बिगड़ जाता है तो मैं ऐसे तरीके से बनाती हूँ सारी गाजर के जो बीच का हिस्सा होता है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ तो फिर मैं ऐसे गाजर अच्छी तरह से धोकर इसे कदू का सकर लूँगी फिर गजरेला बनाऊंगी तो गाइस आप भी जब गाजर का गजरेला बनाए तो जे हिसा जरूर निकाले क्योंकि ये निकालने से गाजर का गजरेला नमबर वन बनेगा तो अब हम इसको कदू कस कर लेते हैं तो मैंने सारी गाजर कदू कस कर लिए है और इसमें क्या क्या डालूंगी ये है बदाम, काजू, चीनी तो टेस्ट के अंसार और मैंने खुआ लिया है और दूद, जे चीनी और दूद तो मैं अंदाजे से ही डालूंगी क्योंकि ज़्यादा दूद भी इसमें अच्छा नहीं है, तरी तरी सी नहीं बनानी है हमें तो मैंने बड़ी बड़ी कड़ाही ली है ये कड़ाही मैंने सिर्फ गजरेला बनाने के लिए रखी है जहां कोई भी मठेयाई बनाने के लिए ही लगाई हुई है तो मैंने कडाही गैंस पर रख दी है इसे पकने में टैम लगेगा जब तक इसका पानी नहीं लूस जाता इसमें दूद नहीं डालूँगी तो ये देखिए गाजर का पानी एकदम सूख चुका है आदी गाजर पक गई है इसमें अब मैं चीनी डाल दूँगी और चीनी का भी जो पानी लूस जाएगा तब मैं इसमें दूद डालूँगी तो ये देखिए मैंने इसमें दूद डाल दिया है अब इसे अच्छी तरह से पकाना है जब तक हमारा दूद है जो गाजर में अच्छी तरह से मिलने ही जाता गुरने ही जाता यह एकदम संगला नहीं हो जाता तो यह देखिए दूद भी एकदम सुख चुका है बीच में और इसे अभी और पकाना है इसमें मैं अब देशी घीर डाल दूँगी सबका अपना अपना सटैल है गजरेला बनाने का मेरा तो यही सटैल है मैं ऐसे बनाती हूँ सबको पसंद आता है तो गाइस मेरा गजरेला त्यार है आईए आप भी खा लीजिए तो बहुत टेस्टी बना है तो जुरूर बताना आपको कैसा लगा ये देखिए मैंने ये खोए के इसे डेगुरेश कानने के लिए ही मैं ऐसे लगाए है तो बहुत टेस्टी बना है मिलते हैं नई वीडियो क आप टकली बाइब बाइब बाइब